हाँ हाँ दुर्योधन, बाँध मुझे। बांधने मुझे तू आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है? तूने को साध ना सकता है, वो मुझे कब बाँध सकता है? जो आज साहिब मसनद है वो कल नहीं होंगे। जो आज साहिब मसनद है वो कल नहीं होंगे। किराएदार है, जाती मकान थोड़ी ना है। सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में, सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में। किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है।
इंडिया गठबंधन के बिना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सामना करना या फिर भारतीय जनता पार्टी को हराना शायद उनके बस की बात नहीं है। इसलिए इंडिया गठबंधन में अब और ज़्यादा मजबूती से कांग्रेस भी साथ देगी। कांग्रेस की ऐसी खस्ता हालत देखकर इन विधानसभा चुनाव में शायद बाकी पार्टियों को भी अंदाज़ा लग गया होगा कि भारतीय जनता पार्टी के सामने या फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने वह अकेले नहीं टिक पाएंगे। अगर इनको सत्ता से बाहर करना है तो सभी को एकजुट होकर ही चुनाव लड़ना पड़ेगा और इसी को लेकर शायद अब अगली मीटिंग में यह बातें स्पष्ट हो जाएंगी और साथ में सीट बंटवारा भी हो जाएगा शायद, जिसको लेकर अखिलेश यादव ने शर्त रखी हुई है। दोस्तों, आप क्या कहते हैं इस पर अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। क्या mahua moitra के मुद्दे से इंडिया गठबंधन को मजबूती मिल रही है? धन्यवाद दोस्तों, देखते रहिए Sach Ki Aawaz.